हाँ तो बेटा नेक्स्ट टॉपिक अपन यहाँ पर लेने जा रहे हैं DNA polymerization. ठीक है, क्या होता है इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं थोड़ी सी, थोड़ा सा लंबा है, दस पंद्रह मिनट की वीडियो चली जाएगी आपकी। ठीक है, तो ध्यान से देखते हैं। देखो, मैं अगर बात कर रहा हूँ DNA polymerization की, तो मैं सिंपल सिंपल सी एक चीज़ कह सकता हूँ कि डीएनए की कॉपी बनना। अगर डीएनए की कॉपी बन रही है या एक डीएनए से दूसरा डीएनए बन रहा है एग्जैक्ट, यानी कि डीएनए की कॉपी बनना हो गया, तो उस प्रोसेस को ही वही क्या है आपके DNA polymerization. कैसे है साहब? <clears throat> सबसे पहले बेसिक इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं डीएनए के बारे में, फिर अपन आगे बात करते हैं। डीएनए मतलब क्या होता है अपना डाई डाइऑक्सी राइबोज न्यूक्लिक एसिड। ठीक है, अपन बोले डाइऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड ही बोल सकते हैं। मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर की अगर डीएनए की बात करेंगे तो क्या लिखा, स्ट्रक्चर को वॉटसन और क्रिक ने प्रपोज किया था। अपन पहले से इलेवेंथ में भी अपन ने चीज़ें पढ़ी थी, छोटी मोटी चीज़ें। ठीक है, क्या बोला था वॉटसन और क्रिक ने कि डीएनए जो है वो डबल हेलिकल स्ट्रक्चर की फॉर्म में होता है। आपको पता है, ऐसे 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 डबल हेलिकल स्ट्रक्चर में होता है। इनका जो प्रत्येक हेलिकल है, एवरी हेलिकल पॉलीन्यूक्लियोटाइड चैन का बना होता है। सिंपल सी बात है, आप उनको मालूम है ये चीज़ नहीं है तो आपको पता चल गई है कि जो भी हेलिकल जो होता है आपका पॉलीन्यूक्लियोटाइड पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन से बना होता है। और ये पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन एक दूसरे के एंटी पैरेलल होती है। अभी देखेंगे कैसे होती है इस टाइप से, और ये इस टाइप से अरेंज होती है। कौन? ये पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन या हेलिकल कि एक चेन का तीसरा सिरा दूसरी चेन के पांचवें सिरे के क्या होता है, सामने होता है। और दोनों चेन्स में नाइट्रोजन बेस एक दूसरे से हाइड्रोजन बॉन्ड द्वारा अटैच रहते हैं। अभी देखेंगे कौन कौन से नाइट्रोजन बेस होते हैं। ए, ए जो है टी के साथ डबल बॉन्ड के साथ अटैच होता है, तो सी जी के साथ ट्रिपल बॉन्ड के साथ जुड़ा हुआ रहता है। ए मतलब एडेनिन होता है, टी मतलब थाइमिन होता है, साइटोसिन होता है और जी मतलब ग्वानिन होता है, ग्वानाइन होता है, ग्वानिन होता है, बोल सकते हैं अपन। ठीक है, तो मैं बोल सकता हूँ कि जो एडेनिन और थाइमिन है या थाइमिन और एडेनिन है वो तो डबल बॉन्ड से जुड़े हुए रहेंगे, और साइटोसिन और ग्वानिन है या ग्वानिन और साइटोसिन है वो ट्रिपल बॉन्ड से जुड़े हुए रहेंगे। कैसे, आइए देखते हैं। कुछ चीज़ें और देख ले कि देखो ये डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर है, ऐसे देखो ये ये जो जा रही है ना आपकी, ये डबल हेलिकल स्ट्रक्चर है। बात समझ में आई? अब ये जो डबल हेलिकल स्ट्रक्चर है, क्या क्या चीज़ लिखी हुई थी कि इसका तीसरा सिरा चेन की पांचवें सिरे से क्या होता है, जुड़ा हुआ रहता है। इसकी अपन थोड़ा सा देखेंगे अभी। और क्या लिखा हुआ है इसमें, नाइट्रोजन बेस एक दूसरे से हाइड्रोजन बॉन्ड के द्वारा जुड़े हुए रहते हैं। ये जो नाइट्रोजन बेसेस रहते हैं ना आपके, ये जो नाइट्रोजन बेस रहते हैं ये, ये एक दूसरे से क्या जुड़े हुए रहते हैं बेटा, हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़े हुए रहते हैं। बात समझ में आई। और एडेनिन और थाइमिन डबल बॉन्ड से, साइटोसिन और ग्वानिन, ग्वानिन ट्रिपल बॉन्ड से, ग्वानिन और साइटोसिन बात एक ही है तो ट्रिपल बॉन्ड से। ये देखो एडेनिन थाइमिन डबल बॉन्ड से, ग्वानिन साइटोसिन ट्रिपल बॉन्ड से, एडेनिन थाइमिन डबल बॉन्ड से, साइटोसिन और ग्वानिन ट्रिपल बॉन्ड से, ठीक है। अब ये जो हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं वो वीक नेचर के होते हैं और, अ, यानी एंडोन्यूक्लियस एंजाइम द्वारा इजीली ब्रेक किए जा सकते हैं। अब ये जो हाइड्रोजन बॉन्ड बने हुए हैं इनके बीच में, ये बहुत ज़्यादा कमज़ोर होते हैं और हाइड्रोजन बॉन्ड तो वैसे वीक ही होता है, उनको पता है। अब क्योंकि बॉन्ड अगर कोई ब्रेक करना है तो एंडोन्यूक्लियस एंजाइम का यूज़ होता है। एंडोन्यूक्लियस एंजाइम क्या करता है, आपका बॉन्ड्स को ब्रेक करता है। डीएनए की स्ट्रक्चर हेलिकल टाइप की होती है और इसका डायमीटर क्या होता है आपका 20 एंगस्ट्रॉम होता है। डायमीटर चौड़ाई यहाँ से यहाँ तक की जो स्टार्ट होते हैं चौड़ाई होती है डायमीटर, ये क्या होता है आपका 20 एंगस्ट्रॉम का होता है, ठीक है। डीएनए की एक हेलिकल में प्रत्येक या एवरी सेगमेंट की लेंथ जो होती है 34 एंगस्ट्रॉम होती है। एक सेगमेंट की मतलब क्या है आपका कि यहाँ से चलकर आ रहा है और यहाँ ख़त्म हो रहा है, तो एक सेगमेंट हो गया पूरा ये, ये जो यहाँ से आ रहा है और यहाँ पर, अब इसके बाद टर्न कर गया, लेकिन वो टर्न नहीं करना पर को, तो ये जो खाली है ये पूरा का पूरा सेगमेंट बचा है ना, तो इस सेगमेंट की जो लेंथ है ये 34 एंगस्ट्रॉम होती है। और आपके जो नियरेस्ट नाइट्रोजन बेसेस होते हैं उनके बीच की दूरी 3.4 एंगस्ट्रॉम होती है नियरेस्ट, जैसे कि ग्वानिन साइटोसिन और एडेनिन थाइमिन, इन दोनों के बीच में जो गैप रहेगा ये गैप जो होता है आपका 3.4 एंगस्ट्रॉम का रहता है। अब क्योंकि ये मॉडल वॉटसन और क्रिक ने दिया है इसलिए इसको Watson Crick model of DNA भी कह देते हैं। बात समझ में आई, ठीक है। अब बेटा अपन ने क्या बात करी थी कि डीएनए से डीएनए बन रहा है, क्या बन रहा है बेटा, डीएनए से डीएनए बन रहा है। अब चूंकि बेटा डीएनए से डीएनए बन रहा है उसी को अपन पॉलीमराइजेशन कहते हैं, इसलिए पॉलीमराइजेशन को समझने के लिए अपन तीन पॉइंट्स यहाँ पर स्टडी कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, एक तो replication की, ट्रांसक्रिप्शन की, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन की। एक्चुअल में अपन करते तो क्या है, replication की। ट्रांसक्रिप्शन भी आपका क्या है, प्रतिकृति है, मतलब कॉपी होती है, लेकिन वो कॉपी होकर के डीएनए ना बन करके आरएनए बन जाता है, और रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन में आरएनए से डीएनए बन जाता है। तो इसको तो अपन नहीं भी पढ़ेंगे तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इसको भी नहीं पढ़ेंगे तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन अपन एक बार प्रोसेस इनकी जान लेते हैं। अब देखो replication है तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं आपको पूरा कंप्लीट replication बताने वाला हूँ, मैं आपको सिर्फ आइडिया देने वाला हूँ यहाँ पर कि डीएनए से डीएनए कैसे बन रहा है, और यही आपकी पॉलीमराइजेशन का क्या है, उद्देश्य है, ठीक है। तो देख लेते हैं पॉलीमराइजेशन में क्या होता है।
replication देख लेते हैं। replication प्रोसेस में डीएनए अपने रेप्लिकेंट डीएनए में चेंज हो जाता है, यानी कि अपने ही जैसे डीएनए में चेंज हो जाता है। कैसे होता है? सबसे पहले एंडोन्यूक्लियस एंजाइम आता है और डीएनए मॉलिक्यूल के दोनों न्यूक्लियोटाइड चेन, यानी कि वो जो हेलिकल चेन होती है उनमें जो नाइट्रोजन बेसेज होते हैं जो कि हाइड्रोजन बॉन्ड द्वारा जुड़े होते हैं, उनको ब्रेक कर दिया जाता है। किसके थ्रू? एंडोन्यूक्लियस एंजाइम। बताया था मैंने, एंडोन्यूक्लियस एंजाइम जो होता है बॉन्ड्स को ब्रेक करता है। अब जैसे ही ब्रेक हो जाएंगे तो दोनों का स्ट्रैंड अलग हो जाएंगे, क्योंकि जिस बॉन्ड से जुड़े हुए थे ऐसे टूट गया तो दोनों क्या हो जाएंगे, अलग हो जाएंगे और एक दूसरे से सेपरेट हो जाएंगे। और प्रत्येक स्ट्रैंड एक टेम्पलेट के भांति क्या करेगा, आपका बिहेव करेगा, ठीक है। और इसमें जो नाइट्रोजन, इसमें जो प्रेजेंट नाइट्रोजन बेस होता है वो अपने साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट एक और कॉम्प्लीमेंट, एक और कॉम्प्लीमेंट्री नाइट्रोजन बेस को अपनी ओर अट्रैक्ट करता है। यानी कि डीएनए, यानी कि साइटोप्लाज्म, यानी कि सेल का जो साइटोप्लाज्म होता है उसके अंदर एक और complementary DNA, sorry complementary nitrogen bases present रहते हैं, उनको अपनी तरफ क्या करता है, अट्रैक्ट करता है। अब अट्रैक्ट करता है तो ये ये है और वो है, तो दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे। और जुड़ेंगे किससे, हाइड्रोजन बॉन्ड से। और हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़ तो जाएंगे, लेकिन बॉन्ड को जोड़ने का काम कौन करता है, पॉलीमरेज एंजाइम। तो ये डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम के थ्रू नाइट्रोजन बेस पुनः यानी कि दोबारा एक दूसरे के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड द्वारा अटैच हो जाएंगे और न्यूक्लियोटाइड चेन बना लेंगे। इस तरह से डीएनए यहाँ पर तोड़ा था, फिर उन्होंने साइटोप्लाज्म में कॉम्प्लीमेंट्री नाइट्रोजन बेस को अट्रैक्ट किया, फिर वो नाइट्रोजन पॉलीमरेज एंजाइम से जुड़ गया फिर से हाइड्रोजन बॉन्ड के थ्रू। तो यानी कि जो टूट गया था तो एक स्ट्रैंड अलग हो गया था, अब जो एक स्ट्रैंड बचा था उसमें क्या हो गया, वापस से ये जुड़ गया और वापस से पूरा का पूरा कंप्लीट डीएनए बन गया। इसको बोलते हैं रेप्लिका। replication मतलब डीएनए से डीएनए ही बनना, उसको replication बोल देते हैं। कैसे बना, मान चलो ये डीएनए है, ठीक है, ये आपके बॉन्ड जुड़े हुए हैं। देखो डीएनए की दोनों न्यूक्लियोटाइड चेन ऐसे जुड़ी होती है कि उसका एक फाइव डैश रहा, थ्री डैश रहा, यानी कि दोनों का जो एंड है फाइव डैश रहा वाला जो होता है वो थ्री एंड, थ्री डैश वाले से जुड़ा होता है, थ्री डैश वाला फाइव डैश वाले से जुड़ा होता है। यही। अब देखो इनके बीच का ये बॉन्ड टूट जाएंगे, मैं कुछ बॉन्ड तोड़ के बता रहा हूँ, यहाँ तक सेम था, मैंने कुछ बॉन्ड तोड़ दिए। अब देखो मैंने जब ये बॉन्ड तोड़े तो ये अलग हो गए, ऊपर उठ गए, देखिए तो strand separation by endonuclease enzyme, endonuclease enzyme के थ्रू ये बॉन्ड तोड़ दिए गए, तो ये दोनों अलग अलग हो गए, सेपरेट हो गए, हो गए। सेपरेट होने के बाद क्या किया, सेपरेट होने के बाद क्या किया, इन दोनों ने क्या किया, अपने अट्रैक्ट किया, किसको, अपने नाइट्रोजन बेसिस को क्या करना, अट्रैक्ट करना क्या कर दिया चाह। और यहाँ पर जो डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम होता है उसकी हेल्प से क्या किया उन्होंने, वापस से हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़ गए डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम के थ्रू। क्यों? क्योंकि ये जो नाइट्रोजन बेसिस थे इन्होंने क्या किया, साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट नाइट्रोजन बेसिस को अट्रैक्ट किया अपनी ओर, ठीक है। तो इस लाइक कोई स्ट्रक्चर होगी, अब ये जुड़ने वाली फेज में आ गए, तो यहाँ पर डीएनए पॉलीमराइज एंजाइम की वजह से क्या हो गया, यहाँ पर वापस से जुड़ गए, ठीक है। तो ये दोबारा सेम जो पहले डीएनए था वही बन गया है, उसको स्ट्रेट लाइन में लिखेंगे तो कुछ इस तरीके से लिख देंगे। और ये प्रोसेस क्या है आपकी पूरी replication. बात समझ में आई? ऐसे ही बेटा आपका ट्रांसक्रिप्शन है, कुछ भी नहीं है ट्रांसक्रिप्शन के अंदर, डीएनए से आरएनए बनता है। अब डीएनए से आरएनए बनेगा तो सबसे पहले टूटेगा, तो डीएनए मॉलिक्यूल में ओपन न्यूक्लियोटाइड चेन से आरएनए सिंथेसिस की प्रोसेस को ही क्या कहते हैं, ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। सबसे पहले एंडोन्यूक्लियस द्वारा डीएनए के दोनों स्ट्रैंड को सेपरेट कर दिया जाता है। कैसे? उनके बीच का बॉन्ड तोड़ के। इसमें से केवल एक ही स्ट्रैंड टेम्पलेट के जैसे वर्क करता है, बात समझ में आई? एक इनएक्टिव हो जाता है और एक ही एक्टिव रह पाता है। और जो एक्टिव स्ट्रैंड, स्ट्रैंड है, स्ट्रैंड है वो नाइट्रोजन, एक्टिव स्ट्रैंड के जो नाइट्रोजन बेस है वो फिर से अपने साइटोप्लाज्म में present complementary, complementary nitrogen base को अट्रैक्ट करेंगे और आरएनए का फॉर्मेशन कर लेंगे, जुड़ जाएंगे। और जुड़ेंगे तो हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़ेंगे, और हाइड्रोजन बॉन्ड कौन जोड़ेगा, है डीएनए पॉलीमरेज, डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम जोड़ेगा, तो वहाँ पर ये आएगा तो वही वही फलाना ब्ला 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 स्टेप्स यहाँ पर चलते रहेंगे। तो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि एक चीज़ है वो टूट रही है और वापस सेम बन रही है। हालांकि ट्रांसक्रिप्शन में डीएनए से आरएनए बन गया, लेकिन मेन मुद्दा अपनी बात का क्या था, डीएनए से डीएनए बनाना, वही क्या था आपका DNA polymerization. ठीक है, बात समझ में आई आपके। बहुत बहुत धन्यवाद आपका जुड़े रहने के लिए। ऐसे ही अगले टॉपिक को फिर अपन लाएंगे, शुरुआत करेंगे, फिर आपको समझाएंगे, ठीक है। तो लाइक, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर भी कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब, अ, शेयर कीजिए, किया, किया करें, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका, हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। हंसते रहिए, मस्त रहिए। Thank you so much.